असलाम कुम स्टूडेंट्स मैं हूँ आपके साथ बुशा और आप अपने यूट्यूब चैनल एयाईयू कैडमी में खुश्यामदीद कहती हूँ और उमीद करती हूँ आप सब खेरियत से होंगे और जैसा कि आप सब नहीं पता जुनों ने बिलकुल अकाउंटिंग पड़ी ही नहीं है फास्ट टाइम अब पढ़ने जा रहे हैं तो उनके लिए भी ये लेक्चर है और अगर तो वो बिलकुल प्रॉपर सारी कॉंसेंट्रेशन अपनी यहां पर लगाते हैं तो फिर इन्शाला आपको भी आप हमने स्टार्ट किया कहां से लेना है बचे हम बिलकुल स्टार्ट से लेंगे ठीक है बिलकुल पहले पॉइंट पर हम लोग शुरू करेंगे और फिर एंड तक जाएंगे क्योंके जब तक आप पहली सीड़ी की उपर पाव नहीं रख थे आप आँगरी सीड़ी तक नहीं तो उसके लिए basic terms जो हैं हमारे पास जो accounting में use होती है उनको हमने देखना है कि वो कौन सी है उनका क्या meaning है with examples मैं आपको समझाऊंगी तो उसके लिए फिर आपको ना ये lecture सुनना पड़ेगा ठीक है तो मेरे जो channel पर new है first of all मैं उनको welcome कहती हूँ और thank you बोलती हूँ और अभी तक अगर आपने channel को subscribe नहीं किया तो बेटा जी subscribe कर दें बेल notification on कर दें ताक्के आने वाले दिनों में जैसे ही में वीडियो या ये वाले lectures फर्दर जो lectures हैं जिसमें हम अकाउंट्स को घरब रिपेर करेंगे वह upload करती हूँ जो ताकि आप लोगों को ढूड़नी ना पड़ने आपको easily मेल जाएं ठीक है और जो मेरे regular student है वह तो always welcome बचे बहुत शुक्री आप लोगों का भी और बस यही कि अब आप लोगों ने ना अच्छा चाप पढ़ना है ठीक हो गया start करते हैं बचे आपको ना ये दो चीजे नजर आ रही होंगी balances और business transactions ठीक है writing मेरी इतनी हास नहीं है writing ने आप लोगों ने आप लोगों ने खुद सही से कर लेना है जैसे जैसे आपकी writing है प्यारी प्यारी हुपसूरत हुपसूरत writing आपने उसमें लिखना है मेरी तो जो writing है वह है अब मैं इसको जैन्ज नहीं कर सकती ठीक है क्योंकि है यहीं आपको बताती हूं कि business transaction और balances मै यहीं वह चीज़ें बेसिक्स टर्म्स हैं यह accounting कि accounting इन पर बेस करती है इसके अलावा accounting है कुछ नहीं ठीक है तो देखिए आपके सामने लिखा हुए business transactions business transactions कहते किसको है balances की बात पहले कर लेते हैं उसके बाद आपको business transactions बहुत अच्छे से समझाए गया बचे balances जो है ना हमारे पास यह है हमारे पास एक account ठीक है अभी इस पर आप लोगों ने यह नहीं कहना कि मैं यह कैसे आपने बनाए चोड़ने बचे जैसे भी बनाए है बस ठीक है यहां प पास कितनी रकम बची हुई है ठीक है अगर तो हम इसकी बात करेंगे ना कैश में तो हमारे पास कितना कैश रिमेनेंग है कितना अभी हमारे पास मुझूद है ठीक है वह होता है आपके पास balance जबके business transactions उनको कहते हैं कि हमने कोई चीज़ बाइ की है सेल की है बट अभी तक उसको record नहीं किया हमने ठीक है फॉर एक्जेंपल ये पैन ना मेरे पास इसको मैंने सेल कार दिया बिक गया ठीक है सेल तो मैंने कार दिया इसको और सेल भी किया है credit पे मतलब अब जो जिसको मैंने ये सेल किया है उसने बोला है कि मिस मुझे ये पैन दे दी ठीक है इसके प कोई नहीं करता ना मैंने उसको दे दिये ठीक है बचे आप ले जाएं फिर मुझे पैसे आप बाद में दे दीजेगा मैंने इसको लिखा नहीं है अपने एकाउंट बुक में मैंने इसको नहीं लिखा तो वह अभी तक क्या है अच्छा मैंने चीज आपको दे दी आपने ले ली ठीक है मैंने दे दी चीज आपको मैंने आपको पैन दे दिया आपने पैन खरीद लिया मुझसे मैंने इसको नौट नहीं किया अभी रिकॉर्ड में म क्या होती है हमारे पास हमारे पास ट्रांजेक्शन होती है और जो चीज नोट की जाती है ठीक है जो चीज नोट कर ली जाती है उसके बाद इसकी अकाउंटिंग होती है कैलकुलेशन होती है रिमेनिंग चीज जो आती है वह हमारे पास क्या होता है बैलनस होता है यहां तक य जैसे भी मैंने आपको बताया है कि बिजनस ट्रांजेक्शन के बाद जो अगला स्टेप है बिजनस ट्रांजेक्शन के हमने कोई भी डेटा कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया नेक्स्ट चलते हैं ठीक है इसी के नीचे आप लोगोंने भी यही काम करना है यहां पर मैंने क्या की हुआ हो गोड्स यह क्या चीज है गोड्स कुछ बी है कोई-भी चीज हम नो जो खरीदते हैं बेचते हैं उनको क्या कहते हैं बिलिक्त,Bilkul इजी वैरी वाइब आपको बताऊंगी गोड्स क्या होती है ठीक हैimar हमने कोई गोड्स परचेस की हैं सेल की है कोई चीज हम ने बेची है या खरीदी हैं तो उन चीजों को हम क्या नाम देंगे गोड्सका समझा आफ इम नी बचल्ड अगर पर्चेज करनी ए थीक है गोड्स पर्चेज करेंगे कैसे करेंगे आफशों मेरे साय करनी है पर्चेज करना क्या होता है बच cinnamon मतलब मैंने गोड़ को खरीदना है तो यह तुम्हें उसके लिए बनेगा पर्चेज अकांट muffin निसे हैं इस ہوتा है फ़र आप खष्षाई करीद निया ठीक है और यहां पर पिस दिदो बैचनी है तो बैचनी को किया कहते हैं बेटा sales कहते है न यह क्या हो जाएगा हमारे पास sales account यहां तक clear है goods मैंने या तो बेचनी है या sales sorry या तो खरीद नहीं है या बेचनी है means to say या तो हमने goods को purchase करना है या sale करना है ठीक है और इसकी यह भी बात हो या transactions की मतलब record नहीं होई अभी तक ठीक है हमने या तो goods को purchase करना है या sale करना है अब देखें बेटा goods purchase होंगी या तो cash में होंगी या credit में होंगी अभी इसको छोड़ देते हैं हम इस पे अभी बाद में देदोंगी तो ये होगा चले हमने क्यशन को करना है यहां पर quarो फ्रो फंटिशन करमाई έχ यहां पर केशन कहा घृशन यहां पर कैश साथारे है कैश आगा कैश मैं पर्चैस करना है नहीं कि नहीं पर जाया है दूटीप मैं तो मैं पर्चेज अकाउंट की बात हो रही है ठीक है मैं नहीं यहा पर क्या करना है गुड़्ज को पर्चेज करना है तो या मैं कैश में करूंगी और या मैं करेट पर करूंगी ये जीज हो गयी क्लिए अब देखते हैं गुड़्ज अगर मैने सेल करनी है मैंने कुछ बेचना है यह स्केल था, यह मैंने बाई किया है, इसके मैंने पैसे दे दी है, तो वो कैश हो जाएगा, और अगर नहीं दी है, कि बाद में दूंगी तो वो क्रेट हो जाएगा, अब यह स्केल मैं अगर बेचना चाहती हूं, यहां पर मैंने खरीदा था ना, यहां पर मैं अगर बेच ठीक है या करनी है क्रेट पे अच्छा नेक्स्ट आब आगे चलते हैं गुड्स जो हमने खरीदी बेची इसके बाद अगली बात करते हैं यहां परचेज अकाउंट के साथ एक और नाम आपका आएगा क्या आएगा परचेज पे एबल परचेज रिटार नेबल ठीक है हम यहां पर क्या करेंगी उसको क्या नाम देंगे जल्दी से बताएं मैंठेज को हमने क्या नाम देना है परचे इस रिटरनेबल क्यों यह हमारे पास पढ़ी हुई यह तो बाइर जाएंगी ठीक है बाइर जाएंगी या भी इसको छोड़ दें फर्दर इसको थोड़ी से थोड़ी देर बाद हम लोग इसको डिसकास करते हैं यहां पर आ जाते हैं अच्छा गुड्स जो हमारे पा चीज़ें यह मेरे परफ पड़ी है ठीक है इतनी मैंने अगर बेस दी Diet यह हटम हो गही ठीक है यह मेरे पास पड़ी हैं यह क्या करते हें चीलं कि अच्छा करते हैं बच्यां किThis का त smartphones क्यूंटरिक होता है थासा है आप लोगों निका चीज़ज़ याद रखनी है चरफ democrat नाम है वो क्या है इन्वेंट्री स्टोट को अकाउंटिंग की लैंगविज में जो इसका दूशर नाम होता है जो ज्यादर तर यूज होता है डैट इस इन्वेंट्री ठीक हो गया अब देखें बचेए आप ने अगर तो पड़ा है तो आपको पता है नहीं तो मेरे पास न ठीक हो गया यह होता है क्लोजिंग स्टोक क्या है मतलब हम जब अकाउंट प्रिपेर करते हैं तो पूरे साल के लिए करते हैं पूर एक्जेंपल के आपनिंग स्टोक फस्ट जन्वरी 2020 करते हैं जो पिछलो साल है ना हमारा गुजर गया खतम हो गया उससे करते हैं ओपनिंग स्टोक आपको दिया जाता है कि हमारे पास ओपनिंग स्टोक इतना है उसकी डेट दी जाती है और फिर क्लोजिंग स्टोक जो आपको बताया जाता है वो होता है अब पूरा साल चलना है ना लास्ट डेट क्या होगी 31 दिसमबर 2020 ठीक है यह होता है कि हमारे पास जब साल शुरू हुआ था तो कितनी चीज़ें बची हुई थी साल एंड हुआ तो कितनी चीज़ें हमारे पास रह गई हैं यहां तक है बात क्लियर अब देखें बचे स्टोक्स की कितनी काइंट होती हैं मारे पास तीन होती है एक होती है रा मिटीरियल ठीक है दूसरी हमारे पास होती है वारकें प्रोसेस जिसका काम अभी चल रहा होता है मतलब पढ़ी हुई तो हैं मारे पास चीज़ें लेकिन अभी ना तो यह सेल्स में जा रही है ना परचेज में ज century, आपको मैंने बतादिया है, एक होता है closing stock, और एक होता है opening, तो opening भी आपको given होता है, ठीक है, opening stock होता है, आपके पास, यह होता है given account में ठीक है, फिर उसके बाद होता है closing stock, यह भी आपको given होता है, next जीज, अब इसको यहां पे करते हैं, हम लोग wind up, अब करते हैं इसकी बात परचेज अकाउंट की बात करते हैं ठीक है नेक्स्ट पेज पर कर लेते हैं क्योंकि यहां पर जगा होगी काम ठीक है हम लोग करते हैं नेक्स्ट पेज पेज अच्छा बचे बात हम लोग कर रहे हैं परचेज की परचेज अकाउंट सेम यही काम करना है आप लोगों ने भी ठीक है तब आप लोगों को समझ आईगी यह दर्वाइस नहीं आएगी अच्छा परचेज हमने अभी क्या पड़ा था परचेज अकाउंट में या तो होती है कैश पे और या होती है क्रेट पे तो बचे देखें अगर तो परचेज कैश पे हो जाती है ठीक है हमने कुई चीज खरीदी उसी टाइम पे इसके पैसे दे दिये बात हो गई हतम इसको हम लोग अभी छोड़ देते हैं मतलब इसको अभी डिसकास नहीं करते है क्योंकि हमारे अकाउंट में क्या है अगर तो य बोलें कि जो हमारे पास होगा कस्टमर हमने चीज खरीदी किस से खरीदी है यह पैन अगर मैं खरीदूंगी ना बचे किस से खरीदूंगी यहां भी मेरे पास एक बुक पड़ी हुई है वो मैंने खरीद नहीं है तो हम जिस से चीज खरीदते हैं उसको क्या कहते हैं उसको है हमने क्या क्या है चीजदनी है किस से कुछ लिएगे अब मैंने चीजदनी है । अप से आप क्या है? क्या है? आप है क्रेडिटर नहीं समझा रही में इसकोई बात नहीं, अभी समझा जाती है आपको ठीक है, मैं आपको क्या पिताती हूं कि हमने करने क्या है, इसमें एक और चीज यहां पर आप समझ लिएं, कि आप était दे रहे हैं, आप ने पैसे नहीं ली यहे, मैंने इभी आपको पैसे दिय यह नहीं है तो यहां पर क्या होगा बिल रिसीवेबल मिस्ट क्या गरवार यह नहीं समझारी आ जाएगी ना या फिर इसका जो दूसरा नाम है उसको बोला जाता है बी आर बिल रिसीवेबल देखे मेरे पास यह है बुक ठीक है यह मैं बुक खरीद रही हूं लेकिन मैं आपको बोल रही हूं कि यह मैं बुक खरीद लियू ठीक है मैंने बुक खरीद ली है अच्छा उसके पैसे मैं आ इमान लेते हैं कि आप ये शॉप पे बुक काम करते हैं मैं आपके पास गए हुऊığे बुक खरीदने के लिए ठीक है यहां बुक बना देते हैं जैसी भी पनी है रहे हमें से क्या बुक इब बनानी है ना बुक बना ली, मैंने बुक खरीद लिया और आपको बोला है मैं बाद में पैसे दूँगी ठीक है तो अब आप क्या करेंगे एक रिसीड जो मुझे बना के देंगे ठीक है उस पर आप सिगनेचर लेंगे आप कहांगे पता नहीं अब वापिस में आएंगी ये नहीं ठीक है आपको तो नही दे देते हैं अचा उस पर क्या करते हैं नेम एडरेस फोन नंबर वगएरा सारा लिखते हैं और फिर रिसीड जो आपके पास जो बिल आपके पास बनता है उस पर आपके सिगनेचर करवाते हैं कि यहां पर करें ना पहले सिगनेचर कि आपने पैसे अभी नहीं दिये तो है वो हमारे पास क्या होगा रसीवेबल होगा मतलब इसका यह है कि बिल अभी आपने क्या करना है बिल आप रसीव करेंगे ठीक है आपने क्या करना है बिल को रसीव करना है लेकिन यहां पे देखें यहां पे सुने मेरी बात कि आप हैं सप्लायर मैंने क्या करना है यहां बिल तो आपने चलिया औहें सप्लाइ कार दी या लेकिन मैं क्या और नगैरी हो तो परचेज में क्या कारना है ये तो आपके पास होगा आप सेल कारे हैं सेल का count आपने बनाना है 2 छीजे होती है बिल एक रिसीव अबल होता हे ऐक पे एबल मेरा ये अकाउंट है, परचेज मैं चीज़ कारी हूँ तो यहां पे क्या आईगा मेरे पास बिल, पेएबल, अब अगर बात करते हैं, यहां पे यहीं पे मैं बता देती हूँ, सेल्स का, ठीक है मैं सेल्स कारी हूँ चीज़ को, आप अब खरीद रही है ठीक है, यहां पे, और काम किस पे हो रहा है, क्रेडिट पे हो रहा है, ठीक है, अब यहां पे देखें, सप्लाइर, यह जब था, उसका, परचेज का था, ठीक है, तो सप्लाइर कौन था, जब मैं चीज खरीद रही थी, जो सप्लाइर आप थे, लेकिन अब मैं चीज आपको बेच रही हूं तो supplier मैं हूं ठीक है यहां पे आपको दे रही हूं правда अब ये मेरा account है पहले मैंने जब ये वाला जब ने पर्चेज सीज्ड का रही थी तो ये वाला था मेरा account ठीक है लेकिन इसमें रेक क्या करना था बिल को payable मनाना था फिर से बताती हूं देखें बचे इसको जरा सा करते हैं साइड बे ठीक हो गया अज़े बुक खरीद रही हूं में क्रेट पर खरीद रही हूं ठीक है लॉन पर खरीद रही हूं अभी पैसे उसके नहीं दूँगी क्लियर है बुक खरीदी है मैंने किस से खरीदी है सप्लाइर से खरीदी है जहेर इसी बात है अब मैं कैसे ऐसे तो किसी से नि खरीद सकती न अब जो बिल बनेगा जो मेरे पास होगा मैंने भी ये पैसे पे करने है ठीक है बिल पेएबल या फिर payable यहां लिखने के बजाए मैं क्या लिख लेती हूँ bp bill payable अब यहीं पे अगर हम sales का account को देखें यह चीज clear है ना ठीक है bill क्या करना है मैंने pay करना है मैंने signature की है इस bill की उपर कि यह पैसे मैंने आपको इतने देने है बट एक account आपके पास होगा sales का account ठीक है यह तो मेरे पास purchase का account है कि मैंने यह चीज खरीदी है यह bill payable है यह मैंने bill इस पे signature की है कि मैंने इतने पैसे आपको देने है मैंने यह book खरीदी है आपके पास भी तो कोई record होना चाहिए ना तो उसके लिए क्या करेंगे हम बनाएंगे sales account ठीक है create पे हो रही है और दूसरा sorry यहाँ पे लिखना था cash और यहाँ पे क्या हो जाएगा create पे अच्छा बच्छे मैंने आपने अब यह वाली book आपने यह मेरा account था ना purchase वाला आपने purchase की है create पे होई है आपने किस को दी है customer को मैं आपकी customer हूँ ना customer को आपने book दे दी ठीक है जिसको book दी है वो क्या होगा आपने जिसको book दी है customer उसको हम क्या कहते है data इसको debit debit जो लोग पढ़ते है ना debit वो नहीं होता इसमें भी होगा silent तो हम इसको क्या बोलेंगे data ठीक है जब मैंने book buy की थी आप से आप से जब मैंने book buy की थी आप supplier थे आपको मैंने क्या नाम दिया था creator का दिया था अब देखें आप आपने book मुझे दी है as a sale man आप देखें आपने book मुझे दी है और मैं कौन हूँ customer हूँ तो customer को accounting में क्या कहते है data कहते है ठीक है अब आपके पास bill payable कि मैंने bill को pay करना था यहाँ पर आपके पास क्या होगा bill receivable या फिर BR समझाई यह कुछ यह नहीं आई purchase account मेरे लिए था उस पर end पर क्या था bill payable कि मैंने bill pay करना है sale account आपके लिए है आपने चीज sale किये मुझे ठीक है तो आपके लिए क्या होगा bill receivable कि आपने bill को receive करना है आपने अभी पैसे receive करने है payable mean bill payable मैंने पैसे अभी देने है और आपने bill receive करना है तो bill हो गया receivable यहाँ तक clear है यह चीज़ ठीक है nine minute में जतना भी काम further होता है हम उसको करेंगे और फिर next class again start करेंगे next lecture में ठीक हो गया यहाँ तक अगर किसी को कोई issue है तो बताई जिल्दी करें बचे अच्छा आगे अब देखें हम क्या करते हैं creditors यह आप लोगोंने note करना है साथ-साथ ठीक है आप लोगोंने करना है इसको note करना है book में आप लोगों की ही use का रही हूँ आपकी इस दफ़ा जो math वाली book थी वो change हुई थी लेकिन यह वली book जो है यह मेरे पास change नहीं हुई मैंने आपको अभी तक बताया है sales account ठीक है उसके बाद मैंने आपको बता दिया है purchase account का भी बता दिया है फिर transactions, build transactions में और balances में क्या फार्क है वो बता दिया है आपको मैंने stock का बता दिया है ठीक है next जो चीज हमारे पास use हो रही है अचा बिल payable और बिल receivable भी आपको मैंने बता दिया है ठीक है 9 105 बताती हूं आप नेक्स्ट एक्सपांडीचेश अचर जे के एक श्रक क्या होते हैं बचे बताती हूं न आपको 40 टेकंस क्वेंचे अजिक्ल, देखिए क्पेंधिचर हमारे पास बीnormेचर से यह hijos होते हैं कर दो आधें में होता है revenue expenditure और दूसरा होता है capital मैं छोटे फोटो लिकर शुरू कर देती हूं लेकर भूल जाती हूं कि शाहिद आप लोग उनको पिर समझना आए ठीक है अभी देखते हैं कि हमारे पास revenue expenditures क्या होते हैं कि कुछ भी assets हमारे business से बाहर जाएं ठीक है पैसा है अगर हमारे business में से निकल रहा है ठीक है तो उसको क्या कहेंगे expenditure कहेंगे अगर लिए अगर commend fiya जा रहा है तो इसको हम क्या कहेंगे expenditure जाएंगे मतलब assets का जाना क्या कहलाता है मारे पास expenditures कहलाता है तो बचे एक होते हैं revenue expenditures और दूसरे है capital revenue expenditures क्या होते है revenue expenditures वो होते हैं बचे कि हमने invest किए पैसे किसी किसी भी business में किसी भी firm में किसी भी company में और उसका benefit हम ने ले लिया उस year में accounting तो एक साल की होती है ना उसका benefit हमने ले लिया अच्छा benefit ले लिया उसका तो उसको क्या कहते हैं revenue expenditure नहीं समझारी कोई बात नहीं अभी एक example देखते हैं ठीक है अच्छा बच्छा यहां पर हमने क्या करना है यह है हमारे पास year ठीक है यह कौन सा year चाल रहा है हमारे पास यह इसका हम कर लेते हैं जी first January क्योंकि जो account है वो first start of the year first date जो होती है उससे start होता है ठीक है 2018 कर लेते है ठीक है है रहे हमने तो account ही बनाना है सिंपल 31 December आजाएगा 28 ठीक है अब यह है एक for example कि मैं हूँ यह मैं को भी छोड़ें Mr. A का लेते हैं ठीक है उसने क्या किया है यह है फार्मोस की ठीक है यह क्रांटियर का हम बना रहे हैं जो चल रहा है क्रांटियर में ठीक है अब यह है एक company उसकी ठीक है यह है एक company उसकी इस साल में उस company में जितना भी काम हुआ है कैसे बिस नहीं समझा रही बताती हूं मेरे पास है यह एक यह एक है फैरे अब यह जैसा भी है ठीक है फैरे ठीक है आप लोग समझे लेना कि यह एक बंदा है ठीक है इसका नाम में रखती हूं Mr. B ठीक है ना इस बंदे का नाम क्या है Mr. B है यह मेरे पास काम करता है मेरी company में काम करता है और इसको मैंने बोला है कि मैं तुम्हें salary दूंगी कितनी दूंगी 5000 पर मन्थ मैंने इसको देनी है 5000 पर मन्थ salary यहां तक clear है और यह देखें यह पूरा साल मेरे पास काम करता रहा है ठीक है और पर मन्थ अगर हम करें तो यह साल की कतनी बनती है 60 ताउजर देखें बचे मैंने क्या किया है मैंने इस بندे को पैसे दी आ है कि तुम करो मेरे पास काम ठीक है मैं तुम्हे 5,000 रुपिया एक महीने का दूंगा अब हर महीने में जाहिरी बात है वो काम करता है मैं जिस मकसद के लिए उसको पैसे दे रही हूं ठीक है वो काम भी तो का रहा है ना उसको मैंने किसी मकसद के लिए पैसे दी है कि तुम काम करोगे तो मैं तुम्हें पैसे दूंगी तो मैं उसको पैसे दे रही हूं ठीक है और 60,000 रुपया मैंने इस एक साल का उसको दे दि ये या फिर 5000 रुपे महीने पे दूंगी हो ये साल के स्टार्ट से साल के एंड तक मैंने उसको उसके पैसे भी दे दिये और साथ में साथ मैं उससे काम भी लेती रही ठीक है तो ये फत्म हो गई ना चीज ये एक साल तक रह गई तो ये हमारे पास रिवेन्यू एक्सपेंड कर वह तो क्या होता है बताती हुला DiPhone किसको कहते हैं छाओ मैंने कि पर्णवी है एयक बिल्डेंग क्यों पास्ट की इसकी एंड चीन को च। पे ये हो रहे पूरा साल 31 डिस्मबर 28 ठीक है इस साल में मैंने क्या किया बिल्डिंग एक पट페्टचे ज्कार लियाए अब देखेंग बिल्डिंग मैंने परचेज काली है तो क्या यह building एक ही साल तक चलेगी वह तब 2018 के शुरूमें मैंने ली ए तो क्या वो 2018 तक चलेगी अरे नहीं मिस यह तो चलती रहेगी building ऐसे कैसे हो सकता है कि building बस एक साल तक चलेगी उसके बाद खतम हो जाएगी उड़ जाएगी ऐसे तो नहीं होता ना हम capital expenditures कहते हैं समझागी है यह चीज अच्छा इसको भी मैं building को छोड़ने बुक ले रहेते हैं ठीक है बुक अगर मैंने लिए जैसे अभी आप fourth year में fourth year की accounting की बुक का पाड़ रहे हैं क्या आप वह चार साल पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे ना मैं क्या कह रही हैं आप चार साल हम क्यों पढ़ेंगे हमने तो बस अभी यह पढ़ना एपर देने और खतम हो जाएगा लेकिन आपने उसको पर्चेज तो किया ना बचे बुक पर्चेज की उसको एक साल के लिए आपने पढ़ना है फिर आपने अगड़ी क्लास में चले जा अब उसकी तो lifetime ज्यादा होता है ठीक है तो बचेज चलता रहेगा एक साल से ज्यादे का टाइम अगर चलता है तो वह हमारे पास क्या है capital expenditure यह चीज़ें आपने रखनी है याद ठीक है क्योंकि पेपर में आपको नहीं बताया जाता कि यह होता है जी expenditure revenue है और यह है capital आपक अच्छा अब चलते हैं अगले topic उपर और मेरे हाल से वीडियो हो गई है कुछ ज्यादा ही नंबी लेकिन अब क्या करना है हमने चलें जो बाकी चीज़ें रह गी है इन्शाला उसको करेंगे कल ठीक है अगर आपको समझ आगी है यह चीज़ें यह था lecture one part one था आपका basic terms का और इन्शाला next lecture में मैं आपको बताऊंगी basic terms का part two जो चीज़ें रह गी है वो आपके साथ discuss करूंगी वो आपको इसी तरह समझाऊंगी और वो तब मैं समझाऊंगी कि अगर आप लोग मुझे बताएं कि आपको accounting समझ आ रही है जो terms में आपको समझा रही हूं वो समझ आ आप आइसा करें आप लोग नच चेक करने lectures और भी accounting के अगर तो कोई समझा रहा है तो अच्छी बात है आपने क्या करना है आपने जरूर समझना है ठीक है आपने मुझे बताना है कि further इसको आपने carry on करना है या नहीं इसके साथ मैं आपको यह बताऊंगी कि अगर तो समझ आ जाती है तो फिर at the end मतलब आपका 17 को पेपर है तो 17 से पहले हमें एक live class रख लेंगे जिसमें हमने lecture one से lecture end तक जितने भी lectures होंगे न हमारे उसमें हमने जितना पढ़ा होगा उसको revise कर लेंगे जैसे हमने maths का काम गया ठीक है होपस हो कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ भी होगी कमेंट में मुझे जरूर बताईएगा कि आपको समझ आई है या नहीं आई है कल फिर जब next lecture में आप लोगों के लिए बनाऊंगी तो उसमें फिर से महीं चीज़ें आपके लिए एक दफा फिर से repeat करू हैं ठीक है और सबस्क्राइब जैनल को नहीं किया तो कर दें बेल नोटिफिकेशन अन कर दें वीडियो चले के तो उसको लाइक जरूर कीज़ेगा और कमेंट में तो आपने मुझे बताना है ठीक है अपना बहुत सारा हयाल रखिएगा द्वाओं में याद रखिएगा तो आपने में बहुत सारा है तो किया कैसा है और सबस्कारण है और सबस्क्राण है और सारा है याद बखिएगा।